Hello friends, welcome to study news. अभी हाल ही में the Lancet magazine में World Population Projection की एक एनालिसिस प्रकाशित हुई है, जिसमें अनुमान लगाया गया है कि विश्व की जनसंख्या पहले के अनुमान से काफ़ी पहले ही अपने पीक पर पहुँच जाएगी। इसके लिए रिसर्चर्स ने एक सौ पंचानवे देशों में जनसंख्या के ट्रेंड्स का एनालिसिस किया है। द लैंसेट ने global burden of disease study 2017 के आंकड़ों का भी उपयोग किया है, जिससे भविष्य में आबादी की दर क्या होगी, फंक्शन ऑफ फर्टिलिटी, माइग्रेशन और मृत्यु दर क्या होगी, इन सभी आंकड़ों से ये हिसाब लगाया गया है कि जनसंख्या जल्दी ही पीक पर पहुँच जाएगी। तो जानेंगे इस एनालिसिस के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट. तो पहले तो the Lancet magazine के बारे में जान लीजिए। ये एक एकेडमिक जर्नल है जो एक नॉर्मल हेल्थ मैगजीन है, वीकली प्रकाशित होती है। यह दुनिया की सबसे पुरानी और सबसे प्रसिद्ध हेल्थ संबंधित मैगजीन है। इसका प्रकाशन 1823 से हो रहा है और द लैंसेट के संपादक रिचर्ड हॉटन है। तो इनके रिसर्च का अनुमान है कि विश्व की जनसंख्या वर्ष 2064 में 9.73 बिलियन हो जाएगी, जो कि पिछले वर्ष की United Nations report World Population Prospects के अनुसार ये अनुमान था कि जनसंख्या सन 2100 तक 11 बिलियन के पीक पर पहुंचेगी, बट इनके एनालिसिस के हिसाब से अब ये 36 साल पहले ही यानी 2064 में ये 11 बिलियन पहुंच जाएगी। और इसमें भारत की बात की जाए तो भारत चाइना को पीछे छोड़ देगा और 2064 में भारत की जनसंख्या एक सौ उनहत्तर या 170 करोड़ के आसपास होगी। 2064 के बाद एनालिसिस में पाया गया कि जनसंख्या में कमी आएगी और 2100 ईस्वी तक जनसंख्या 11 बिलियन से घटकर 8.79 बिलियन लगभग रह जाएगी। फिर बात करते हैं the global TFR. TFR का फुल फॉर्म होता है total fertility rate. इसका प्रतिशत विश्व भर में लगातार घट रहा है। ये 2017 में 2.37 थी ग्लोबली और 2100 सन में 1.66% रह जाएगी। भारत की 2019 में फर्टिलिटी रेट 2% से भी कम थी। भारत की इससे भी ज़्यादा घट जाएगी 2100 ईस्वी में, जो हो जाएगी 1.29% के आसपास।
ये एनालिसिस विश्व भर में लगभग एक सौ तिरासी देशों में किए गए हैं। वहाँ पे total fertility rate एक प्रतिशत से भी नीचे गिर जाएगी। भारत में सन 2100 तक वर्किंग एज मतलब एडल्ट्स जो 20 से चौंसठ साल के लोगों की संख्या है, वो 2017 में अराउंड 748 मिलियन थी, जो 2100 ईस्वी में घटकर लगभग 578 मिलियन रह जाएगी। हालाँकि भारत में फिर भी लार्जेस्ट वर्किंग एज पॉपुलेशन होगी और भारत चाइना की जो वर्क फोर्स पॉपुलेशन है, जो अभी लगभग 950 मिलियन है, उसे सरपास कर जाएगी, क्योंकि चाइना की सन 2100 तक 350 मिलियन वर्कफोर्स पॉपुलेशन रहने की उम्मीद है। ये एक ग्राफ है जिसमें आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं, जिसमें दर्शाया गया है कि सन 2100 तक में विश्व भर में बच्चों की संख्या कम हो जाएगी और बूढ़ों की संख्या बढ़ जाएगी। India के ट्रेंड्स भी लगभग ऐसे ही बता रहे हैं। और यहाँ पर दिया है सेक्स रेशियो, जिसमें सन 2100 में प्रति 100 महिलाओं पे 103.5 पुरुष होंगे भारत में और 100.3 पुरुष होंगे विश्व में। भारत में सन 2100 तक दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा एमिग्रेशन करने वाला देश हो जाएगा, क्योंकि भारत की जीडीपी सन 2100 तक विश्व में लगभग दूसरे या तीसरे पायदान पे तो ज़रूर होगी, जिसकी वजह से लोग India में सर्विसेज, बिजनेस और वेरियस वर्क करने के लिए आएंगे। तो उस समय भारत से बाहर जाने वालों की संख्या में कमी आ जाएगी और भारत में आने वालों की संख्या में वृद्धि हो जाएगी। ये भी एक कारण रहेगा भारत में जनसंख्या वृद्धि का। सन 2100 में भारत की लाइफ एक्सपेक्टेंसी 10 सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाली कंट्रीज़ में भारत की लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम ही रहेगी, जो 79 ईयर्स के लगभग में रहेगी, लेकिन ये आज की अपेक्षा अधिक ही रहेगी। सो, ये थी पूरी जानकारी वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोजेक्ट के बारे में। So thanks for watching this video. Good day.